नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। साथियों, आज का इस वीडियो में हमने samanya gyan का 20 बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों के बारे में आप सभी को बताया है, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपका पहला सवाल है, भारतीय नोट पर कितनी भाषा लिखी होती है? क्या आप जानते हैं? आपका ऑप्शन है ए 12 भाषा, बी 17 भाषा, सी 20 भाषा, डी 24 भाषा। साथियों, आपको हर सवाल का जवाब देने के लिए 5 सेकंड मिलेंगे। तो चलिए आपका समय शुरू होता है अब। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी 17 भाषा। दूसरा सवाल है, सूर्योदय के देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? आपका ऑप्शन है ए चीन, B Bharat, C Japan, D Norway. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी जापान। तीसरा सवाल है, मनुष्य के बाद सबसे समझदार जीव किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए कुत्ता को, बी कबूतर को, सी बंदर को या डी डॉल्फिन को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी डॉल्फिन। सवाल नंबर 4 है, ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? आपका ऑप्शन है ए 1 वर्ष, बी 2 वर्ष, सी 4 वर्ष, डी 5 वर्ष। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 4 वर्ष। सवाल नंबर 5 है, वायुयान का आविष्कार किसने किया था? आपका ऑप्शन है ए ग्राहम बेल ने, बी राइट ब्रदर्स ने, सी हेनरी फोर्ड ने, डी माइकल फैराडे ने। साथियों, यदि आप किसी भी सवाल का जवाब पहले से जानते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी राइट ब्रदर्स। सवाल नंबर 6 है, ऐसी कौन सी गैस है जिसको सूंघने पर आदमी हंसने लगता है? आपका ऑप्शन है A helium, B hydrogen, C nitrous oxide, D carbon monoxide.
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी नाइट्रस ऑक्साइड। सवाल नंबर सात है, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? आपका ऑप्शन है ए बीस कैरेट का, बी बाईस कैरेट का, सी चौबीस कैरेट का, डी तीस कैरेट का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चौबीस कैरेट का। सवाल नंबर आठ है, सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? आपका ऑप्शन है A vitamin A, B vitamin B, C vitamin D या डी विटामिन के। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी विटामिन डी। सवाल नंबर नौ है, भारत में जनगणना कितने वर्षों के अंतराल पर होती है? आपका ऑप्शन है ए एक वर्ष, बी पाँच वर्ष, सी सात वर्ष या डी दस वर्ष। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी दस वर्ष। सवाल नंबर दस है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? आपका ऑप्शन है A Goa, B Assam, C Kerala, D Mizoram. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए गोवा। सवाल नंबर ग्यारह है, ओनम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? आपका ऑप्शन है ए केरल का, बी गुजरात का, सी महाराष्ट्र का या डी चंडीगढ़ का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए केरल का। सवाल नंबर बारह है, लिपस्टिक लगाने से कौन सी बीमारी होती है? आपका ऑप्शन है ए पथरी, बी कब्ज, सी कैंसर या डी हार्ट अटैक। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कब्ज। कब्ज की समस्या हो सकती है। सवाल नंबर तेरह है, महाभारत की लड़ाई कितने दिनों तक चली थी? आपका ऑप्शन है ए सात दिन, बी दस दिन, सी चौदह दिन, डी अठारह दिन।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी 18 दिन। सवाल नंबर चौदह है, आंखें दिखाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? आपका ऑप्शन है ए दर्शन देना, बी डराना धमकाना, सी सामने देखना या डी नेत्र परीक्षण करना। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी डराना धमकाना। सवाल नंबर पंद्रह है, कौन सा विटामिन घाव को भरने में मदद करता है? आपका ऑप्शन है A vitamin A, B vitamin B, C vitamin D या डी विटामिन के। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी विटामिन के। सवाल नंबर सोलह है, विश्व का ऐसा कौन सा देश है जहां एक भी नदी नहीं है? आपका ऑप्शन है ए चीन में, बी भारत में, सी सऊदी अरब में या डी अमेरिका में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी सऊदी अरब में। सवाल नंबर सत्रह है, भारत में सबसे पहले टैक्सी सेवा किस शहर में लागू हुई थी? आपका ऑप्शन है ए कोलकाता में, बी मुंबई में, सी दिल्ली में, डी बेंगलुरु में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी बेंगलुरु में। सवाल नंबर अठारह है, अत्यंत प्रिय होना अर्थ का सही मुहावरा कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए नाक का बाल होना, बी पेट में दाढ़ी होना, सी आंख का तारा होना, डी ईद का चांद होना। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी आंख का तारा होना। सवाल नंबर उन्नीस है, किस राजा ने अपने माँ से शादी की थी? आपका ऑप्शन है A Humayun, B Akbar, C Oedipus, D Aurangzeb.
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी ओडेपस ने। सवाल नंबर 20 है, लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए भगत सिंह को, बी महात्मा गांधी को, सी सरदार पटेल को या डी लाल बहादुर शास्त्री को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी सरदार पटेल को। सवाल है, एक ऐसी भूमि जो हमेशा नरम और गीली होती है। आपका ऑप्शन है ए मैदान, बी दलदल, सी वन या डी गार्डन। साथियों, ये सवाल आपके लिए है, इसका जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देकर जाना है। साथियों, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें रोजाना इसी तरह का इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए। धन्यवाद।